salman khan से कौन पैसों की वसूली करना चाहता था? सलमान की किस फिल्म के लिए गैंगस्टर की तरफ से उगाही के तौर पर पैसा भेजने को कहा गया? इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी ही डिटेल। salman khan को जो धमकी वाली चिट्ठी भेजी गई थी उसका मकसद सलमान के खिलाफ मर्डर का प्लान नहीं था, बल्कि salman khan से पैसे वसूलना था। खुलासा हुआ है कि धमकी देने वाले की नजर salman khan की करोड़ों की कमाई पर थी और वो सलमान से हर महीने रकम ऐंठना चाहता था। हालांकि उसके मंसूबे इसमें सफल नहीं हो पाए। सलमान से उगाही की उम्मीद पालने वाले बदमाश का नाम Lawrence Bishnoi है, जो कि पिछले कई सालों से रेकी करवा रहा था। महाराष्ट्र सरकार ने इस सिलसिले में खुलासा किया है। बिश्नोई गिरोह ने अभिनेता salman khan और उनके पिता सलीम खान को धमकी सिर्फ अपनी शक्ति दिखाने के लिए दी थी। वो डर का माहौल बनाकर बड़े-बड़े बिजनेसमैन और एक्टर से पैसे वसूलने की तैयारी कर रहे थे। हालांकि सलमान के बहाने अपना दबदबा बढ़ाने की कोशिश Lawrence Bishnoi पर भारी पड़ गई और उसे पकड़ लिया गया। बताया जाता है कि 2017 में भी इसी ने सलमान से पैसे ऐंठने की कोशिश की थी। हालांकि तब भी उसकी हसरत अधूरी रह गई और दूसरी बार भी उसका पंगा लेना खाली चला गया। salman khan की चोरी चोरी चुपके चुपके मूवी एक वक्त में पर्दे पर खूब छाई रही। इस फिल्म के जरिए salman khan जितना फेमस हुए उतनी ही बुरी नजर डी गैंग ने लगा दी। खुलासा हुआ कि salman khan की इस फिल्म से होने वाली कमाई को छोटा शकील चाहता था। इसके लिए उसने बाकायदा दबाव भी बनाया। हालांकि छोटा शकील की चाल सफल नहीं हो पाई। न तो सलमान और न ही फिल्म से जुड़े प्रोड्यूसर ने इस तरह की कोई उगाही उसे दी। आरोप ये भी लगाया जाता है कि छोटा शकील ने salman khan पर इस मूवी को साइन करने का दबाव बनाया था। उसे लगता था कि सलमान वो शख्स हैं जो उसे पैसे भी देंगे और उसकी दबंगई को बॉलीवुड में आगे भी बढ़ाएंगे। मगर सलमान इस तरह की धमकियों से बेपरवाह थे। उन्होंने बता दिया कि कोई पैसे वैसे नहीं मिलने वाले, ना ही तुम्हारे कहने पर फिल्म साइन करेंगे। रवि पुजारी भी ऐसा गैंगस्टर है जो salman khan से रंगदारी चाहता था। खुलासा हुआ कि रवि पुजारी salman khan को फोन किया करता था और उनसे पैसे की डिमांड पूरी करने को कहता था। इसके लिए उसने इंटरनेट कॉलिंग का सहारा लिया। हालांकि salman khan भी अलग मिट्टी के बने थे। बताया जाता है कि उस दौर में सलमान ने सिर्फ अपना करियर बनाने पर ध्यान दिया। उन्होंने रवि पुजारी की धमकियों से डरकर फिल्म करना बंद नहीं किया। salman khan जब रेस 3 की शूटिंग कर रहे थे उस वक्त अचानक शूटिंग रोकनी पड़ी। हाथ में हथियार लेकर कुछ लोग गुड़गांव फिल्म सिटी में घुस गए। ये हथियारबंद लोग कहने लगे कि वो सलमान को जान से मार देंगे। हालांकि salman khan इस बार भी डरे नहीं थे। दोस्तों, क्या आपको लगता है कि salman khan से कोई बदमाश या गैंगस्टर पैसे भी मांग सकता है? और कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।